Hello friends, आज इस वीडियो हम बताएँगे कि अपने घर में यूज होने वाले जो बोर्ड होते हैं उसका कनेक्शन किस प्रकार से करते हैं। इस बोर्ड में मेरे पास अभी गर्म एक वायर और एक वायर ठंडा है, जिससे आप नेगेटिव पॉजिटिव आप समझ सकते हैं। और एक इन्वर्टर का वायर है, एक ग्राउंड है। और इस बोर्ड में हम पूरे कनेक्शन इसका किए हुए हैं और इस बोर्ड में हमारा एक फैन रेगुलेटर भी है, हम इसका कनेक्शन इसमें करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इस बोर्ड में सारा कनेक्शन जो है सिंगल सिंगल वायर करके इसमें हम जोड़ लेते हैं। देखिए इस वायर में हमारा जो है पॉजिटिव आ रहा है और दूसरा जो रेड वायर है उस वायर में हमारा जो नेगेटिव है। तो इस वायर को और इस वायर को हमें सावधानीपूर्वक जोड़ना होगा ताकि दोनों वायर जो है आपस में ना जुड़ जाए, जिससे हमारा जो है शॉर्ट कर जाए। जो ये दो वायर है हमारा घर का जो है ग्राउंड है, जो हमारे जो कनेक्शन किया हुआ है इसमें दोनों वायर जो है नेगेटिव जो है कनेक्शन करके निकाला गया है। तो हम दोनों को एक साथ जोड़ देंगे और जो रेड वायर जो है हमारा नेगेटिव है तो हम इन तीनों तार को एक साथ हम इसमें जोड़ देंगे, जिससे कि हमारे सभी पॉइंट में ये नेगेटिव जो है यहाँ से चला जाए। कुछ टेक्नीशियन ऐसे भी होते हैं जो ग्राउंड को पॉइंट पर ही इसे जोड़ देते हैं। तो हमारा टेक्नीशियन जो है हमारे इस पॉइंट तक नेगेटिव को ले आया है, तो हम यहाँ से इस नेगेटिव को दोनों वायर में हम जोड़ दिए हैं, जिससे कि हमारे सभी पॉइंट में नेगेटिव चला जाए। उसके बाद हम इसे अच्छी तरह से इसे टेप लगा देते हैं ताकि ये इधर उधर ना खुला रहे, इससे अच्छी तरह से ये लग जाए। उसके बाद हम इस पॉजिटिव को हम इस बोर्ड में हम लगाएंगे। चाहे तो आप नेगेटिव जोड़ सकते हैं या पॉजिटिव। तो हम यहाँ नेगेटिव को ही जोड़ देते हैं। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ जो फ्यूज है यह इसमें लगा हुआ है। तो अब फ्यूज के लिए आप कोई भी वायर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ नेगेटिव को जोड़ लेते हैं। इस फाइव पिन सॉकेट में हमने पॉजिटिव स्विच से दे दिया है और नेगेटिव के लिए हम डायरेक्ट यहाँ इस सॉकेट के दूसरे छोर पर जो है हम इसका कनेक्शन कर देंगे। करने के बाद हम इस फाइव पिन सॉकेट में ऊपर में एक पॉइंट होता है अर्थ के लिए, तो हम इस ऊपरी वाले छोर पे हम अर्थ को जोड़ेंगे।
इस फाइव पिन सॉकेट में हमने टू पिन का कनेक्शन तो कर दिया है। एक वायर होता है ग्राउंड के लिए पॉइंट इस सॉकेट में ऊपर में होता है, तो हम इस वायर को अच्छी तरह से इसे छील लेते हैं। छीलने के बाद हम इस वायर को हम अपने सॉकेट के ऊपर जो छोर होता है सबसे ऊपर में पॉइंट, तो आपको इस पॉइंट पे कनेक्शन इसका करना होगा। तो चलिए हम इस फाइव पिन सॉकेट के ऊपर वाले छोर में हम इस वायर को कनेक्शन कर देते हैं। उसके बाद हम इस बोर्ड में हम पॉजिटिव का कनेक्शन करेंगे। तो आप देख पा रहे हैं कि ये वायर जो हमारा पॉजिटिव रह गया है, तो हम इस पॉजिटिव वायर को हम अपने फ्यूज के दूसरे पॉइंट में जोड़ेंगे और एक पॉइंट जो है वायर जो है फ्यूज का जो हमने स्विच से कनेक्शन का इसका लो वे से कर दिया है। तो चलिए हम इस फ्यूज के हम ऊपर भाग में हम इस वायर को जोड़ देते हैं। नेगेटिव और पॉजिटिव जोड़ने के बाद हम इस बोर्ड में अपने घर का जो पॉइंट होता है जैसे फ़ैन बल्ब का हम उसका कनेक्शन करेंगे। तो मेरे पास अभी ये वायर है, ये वायर जो है हमारा फ़ैन का है, तो हम इसे पहले ही चेक कर लिया था कि ये पॉइंट जो है फ़ैन का है। आप यहाँ से चाहे तो आप इसे पॉजिटिव में सटा के आप चेक कर सकते हैं तो कौन सा पॉइंट जो है आपका फ़ैन का है, कौन सा पॉइंट जो है बल्ब का है, आप उस हिसाब से इसको कनेक्शन आपको करना होगा। तो इस पॉइंट को हम अपने फ़ैन रेगुलेटर के दूसरे छोर पर लगाएंगे और इस रेगुलेटर का जो फर्स्ट पॉइंट जो है हमने अपने स्विच से कनेक्शन से कर दिया है। एक फ़ैन और एक बल्ब का जो कनेक्शन जो है हमने यहाँ इन्वर्टर से कनेक्शन करेंगे। तो हम इसे फ़ैन को वायर को जो है हम इस रेगुलेटर वायर को हम साथ जोड़ देंगे। उसके बाद अच्छी तरह से हम इसमें टेप लगा देंगे। फ़ैन रेगुलेटर का जो स्विच का कनेक्शन जो हमने किया था वो है सेकंड पॉइंट पे और फर्स्ट पॉइंट पे हमने बॉल का जो है कनेक्शन किया है। तो उस स्विच में हम एक बॉल को जो हम जोड़ देंगे, जिससे पहला मेरा बल्ब जो हो जाएगा और सेकंड जो वायर हो जाएगा मेरा फ़ैन हो जाएगा और दोनों जो है हमारा इन्वर्टर से कनेक्ट होगा। तो हम चलिए एक बल्ब का जब कनेक्शन जो है हम अपने स्विच के पहले पॉइंट पे हम जोड़ देते हैं जो हमारा इन्वर्टर से कनेक्ट रहेगा। आप बारीकी से इसका कनेक्शन करें। हम तो यहाँ सप्लाई दे के हम अपने इस board ka connection कर रहे हैं। आप चाहे तो आप अपने मेन स्विच का कनेक्शन जो है ऑफ करके अपने इस बोर्ड को आप कनेक्शन कर सकते हैं। यदि आप इलेक्ट्रिशियन हैं तो आप इसे कर पाएंगे, यदि आप इलेक्ट्रिशियन नहीं हैं तो आप अपना मेन स्विच का जो है स्विच ऑफ करके ही अपना कनेक्शन जो करना चाहिए आपको, अदरवाइज़ आपको बिजली का झटका जो है लग सकता है। तो हम आपको वीडियो दिखाने के लिए हम इसमें सप्लाई दे के हम आपको चेक करके बता रहे हैं। ये जो है हम इन्वर्टर का कनेक्शन हम इस बल्ब को हम करेंगे।
तो चलिए हम यहाँ इस बल्ब का कनेक्शन जो है अपने इस पॉइंट पे हम कर देते हैं। सारे वायर का कनेक्शन करने के बाद हम यहाँ येलो वायर को जो हम इन्वर्टर के लिए हम इस्तेमाल करेंगे। तो हम इन्वर्टर के लिए फर्स्ट और सेकंड जो स्विच है हम उसमें येलो वायर को जोड़ेंगे। आप देख पा रहे हो कि जो हमने फर्स्ट और सेकंड को एक साथ शॉर्ट किया है और थर्ड और फोर्थ को मेन सप्लाई से हमने इसे कनेक्ट कर रखा है। तो हम फर्स्ट और सेकंड जो वायर है शॉर्ट किया हुआ इसका स्विच का लो वे से, तो हम इस स्विच के लो वे से हम येलो वायर को हम यहाँ कनेक्ट करेंगे, जिससे कि फर्स्ट और सेकंड जो स्विच है मेरा इन्वर्टर का काम करे। तो हम इस येलो वायर को फर्स्ट और सेकंड स्विच जो है एक साथ इसके लो वे में हम इसे जोड़ देंगे, जिससे यह मेरा वायर जो है इन्वर्टर का काम करने लगेगा। इस बोर्ड में सभी वायर को जोड़ने के बाद आप एक बार चेक ज़रूर कर लें कि कोई भी इसका स्विच का जो वोल्ट है वो ढीला ना रह जाए। यदि यह लूज रहेगा तो स्पार्क करेगा और आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो चलिए हम सारे कनेक्शन को हमने चेक कर लिया है। उसके बाद हम अच्छी तरह से बाकी वायर को हम इधर उधर ना बिखरा रहे तो हम इसे टेप लगा देंगे। अब फाइनली हम इस board ka connection जो है हम कर लिए हैं और यहाँ आप देख पा रहे हैं कि हमने जो जो स्विच से हम कनेक्शन जो ऑन कर रहे हैं और हमारा पॉइंट जो है जल उठता है। तो चलिए हम इसे क्लिक करके देख लेते हैं। ठीक है, उसके बाद सेकंड पॉइंट को जो है फ़ैन है तो हम आपको फ़ैन भी दिखा देते हैं। चलिए ठीक है, उसके बाद हम थर्ड पॉइंट को हम देख लेते हैं। एक पॉइंट और है जो कि आप जल उठा है। उसके बाद हम चौथा जो है स्विच जो है मेरा फाइव पिन सॉकेट का है, तो चाहे तो आप इसे टेस्टर से चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप सभी बोर्ड का कनेक्शन जो है आप कर पाएंगे। जब स्विच का कनेक्शन जो हो जाने के बाद आप इसे अच्छी तरह से आपको इस बोर्ड पर इस सीट को आपको अच्छी तरह से बैठाना होगा। तो चलिए हम इसे बैठा लेते हैं और स्क्रू की मदद से इसे कस लेते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप अपने बोर्ड का जो है कनेक्शन आप करना सीख पाए होंगे। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।